अम्दाबाद परखंड शेत के गोपालपुर चौक पर महाटीका करण अभियान को सफल बनाने को लेकर जीविका दीदियों के द्वारा केंडल मार्च निकाला गया आपको बता दी कि अम्दाबाद जीविका परखंड परियोजना के द्वारा 17 सितंबर को होने वाले महाटीका करण अभियान को सफल बनाने के लिए ये मार्च निकाला गया वही जीविका परखंड परियोजना के कमुनिटी कॉडिनेटर नितेश कुमार ने बताया कि सभ्यान को लोगों तक पहुचाने से अधिक सदिक लोगों को कोविड टीका का लाव मिलेगा उन्होंने बताया कि टीका करण के शुरुवाती दौर से ही लोगों के दिल में टीका को लेकर तमाम तरह की गलत फहमिया थी लोग टीका लेने से ड़ते थे वही जीविका देदियों के सहयोग से सभी को जागरुक किया गया जिसका आज परणाम दिख रहा है लोग बढ़ चटकर टीका ले रहे हैं शुक्रवार को होने वाले टीका करण महाभियान को लेकर आदेश के अनुसार प्रखंट के सभी गाव में केंडल मार्च निकाला गया ताकि कोवीड की संभावी तीसरी लहर से बचाव के लिए अधिक सधिक लोग टीका ले और जो स्टार्टिंग से जितना भी हम लोग अभी तक किये हैं रोज लगभग 10 से 12 सेंटर लगता है यहाँ पर अंदावत परखंट में और हर सेंटर पर जिविका देदियों उपस्तिस होती है और अधिक से अधिक लोगों का टिका करण कराने में सुयोग करती है वो फिर अपने आपको समझे वो टिका करण की इस महत्तु को समझा और टिका करण जाके अपने वैक्सिनेशन दिया इस परकार से इस कल से ही कल एक टिका करण का महा अभ्यान चलने वाला है जिसके तथ हम लोग के डिपी सिउ काड़ियाले कठियार से ये आदेश दिया गया कि हर परखंड के हर गाओं में हर टोला में एक रेजी छोटी रेजी निकाल कर हम लोगों का जागरूप करे और ठिका करण के महत्तु को बताए शशी कुमार टाइम्स नूज अम्दाबाद दिकाल टाइम्स नूजज तब का नादा टाइम्स नूजज अम्दाद